अभी नतु जी की स्पाइन सर्जरी हो गई है, अभी वो ऑपरेशन थेटर से बाहर आ गए है, और वो ऑपरेशन के बाद सिर्फ देड़ घंटे में ही चलने लगे है, जो की ऑपरेशन से पहले आप दाय पैर में तकलिफ लेकर लेट करी थे, आपको बैटने तक का नहीं आ अभी आप इतने फ्री हो चुके हो इस तरह से आप पहले खड़े भी नहीं रह सकते थे, आप देख सकते हो सर्जरी के बाद नतु जी पूरी तरह के से ठीक हो चुके है, और वो कम से कम आप कितना किलो मेटर तक चले होगे, दो तो कम का, मतलब ऑपरेशन से पहले इतना आ मतलब दो कदम भी आप ठिक से नहीं चल सकते थे, लेकिन अभी आप सर्जरी स्पाइन के आपकी हो गई है, आपकी जो गद्दी पूरी तरह के से बाहर थी, वो सर ने जगा पे बिटा दी, नर्स को फ्री कर दी, जिस वजह से आपकी तकलिफ पूरी तरह के से चले होगे, और अभी आप इतना भी चलो, कितना भी चलो, लेकिन कोई तकलिफ नहीं रहती, तो नतो जी हमें अभी चल कर दिखाएंगे, कि वो कितना फ्री हो गए है अभी, पहले उनको सर्जरी के पहले, बिल्कुल भी चलने तक का ने आ रहा था, दो कदम भी वो मुश्किल से चलते हो थे, लेकिन अभी दो किलोमेटर भी चले, तो भी उनको दर्द नहीं होता, तो चलिए अभी उनको चलते समया है, इस तरह से पहले, पंदरा दिन में इक पढ़े भी नहीं आला, कदम भी नहीं चले, इतना जादा, जो इंसान स्पाइन के तकलिफ के वज़र से, पंदरा दिन से लेट कर ही था, एक कदम भी उन्होंने नहीं चला था, क्योंकि दज ही उतना जादा था, कि वो ठीक से बैड भी नहीं सकते थे, खड़े नहीं रह सकते थे, लेकिन सर्जरी के बाद, अभी आपने देखा, कि वो किस तरह से फ्री चलने लगे है, इस से भी जादा, वो अभी और भी रिजल्ट आना बाकी है, और वो दिन बदिन दिन बदिन आते ही जाएंगे, लेकिन अभी भी वो इतने ठीक है, कि चलते समय इनको कोई बोल भी नहीं सकता कि ये पेशन्ट है, अगर ये बेल उनके कपड़ों के अंदर रहेगा, तो उन्हें कोई पेशन् आपको कोई बोलेगा कि आप पेशन्ट हो, इतने जादा आप ठीक हो चुके हो, और नथु जी का यहां आने का कारण एक ही था, कि उनके रिष्टेदारों का पहले अपने यहां पे स्पाइन सर्जेरी हो गए थी, बाजरों मोरे, सुष्मा मोरे, जो इनी के रिष्टेदा स्पाइन के वजह से लेट कर नहीं रहें आप